कि अज़े लोग रास्टे जंता दल परिवार के सदस्थे और पुना घरवापसी हुआ है बिहार की राजनीती में आज सबसे बड़ी उलट फेर हुई है जहां AIMIM के चार बिधायकों ने राज़त का दामन ठाम लिया है जिसके बाद से अब AIM यानी की असरदुन वैसी के पार्टी के पास बिहार में सिर्फ एक बिधायक बच गए है उहीं इस घटना के बाद से सिमानचल के निताओं में भी खुसी का महौल देखा जा रहा है उहीं पुर बिधायक नीरज यादों ने कटिहार में बड़ा ब्यान दिया है इस मौके पर उन्होंने कहा कि सुबह का भूला अगर साम में घर लोट आता है तो उसे भूला नहीं कहा जाता उन्होंने कहा कि चारों बिधायक ने जन दवाव में यह फैसला लिया है और आने वाला दिनों में सत्ता पड़वर्तन भी होगा उन्होंने कहा कि अब भी अल्पसंक्यक समाज राज़त के साथ खड़ा है और आने वाले दिनों में भी मजबूती के साथ खड़ा रहेगा सभी लोग रास्टे जनता दल परिवार के सदस्त थे और पुना घर वापसी हुआ है इसको हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि इस सुबह का भूला अगर साम को घर वापसी होता है तो इनके लिए इनको बहुत-बहुत बढ़ाई बहुत-बहुत सुबकामना और बिहार की जनता यही चाहती है एक बड़ी चर्चा थी कि सीमान चल में खासकर अल्प सिंग के घोट आर्जेटी से दरख रहा है एक लोगों को भ्रमीत किया गया था उस कारण से लोगों को कॉई कंफिजन नहीं है एक ही उद्देश है कैसे बिहार में यह जो अठारा साल से जो एंडिय की सरकार है कैसे इनको यहां से हटाया जा यह विधायकों पर भी दबाब था जन दबाब था उसके करण मरजर हुआ अब क्या लगता है सबसे बड़ी पार्टी में अगला कदम क्या सरकार परिवर्तन का कुछ बिल्कुल होगा सरकार परिवर्तन भी होगा जिस तरह से बिहार के लोग महगाई से बिरुजगारी से और अगनीपत योजना से जिस तरह से उबाल है पूरे बिहार में सरकों पर कि पिछरे वर के लोग हों सब के सब का एक ही डिमांड है तेजस्वी तेजस्वी भवा कटिहार से जियाम की रिपोर्ट अगर आप ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें अगर वीडियो फेस्बूक के माधियम से देख रहें तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें इसी तरह की तमाम छोटे बड़ी खबर को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें धन्यवाद